इंजीनियस अकेडमी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि आपसे कोई भी वीडियो लेक्चर्स मिस ना हो और आप सारे लेक्चर्स सबसे पहले देख सकें अज हम मैट्रिक्स चैप्टर के एक बहुत इंपोर्डन टॉपिक के बारे में डिसकस करेंगे रैंक ओफ मैट्रिक्स तो फ्रेंड्स किसी भी मैट्रिक्स का रैंक निकालने के लिए सबसे पहला स्थेप यह है कि जो भी एलिमेंट्स दिये हूँ फॉर एग्जामपल ए अगर कोई मैट्रिक्स है तो 1,2,1,1,2,1,2,3,0,-1,-1,-1 इस मैट्रिक्स के एलिमेंट्स है तो यह कोशिश करना है कि आप जितने जादे से जादा एलिमेंट्स को 0 बना सकें एक पॉइंट आजाएगा जब आप further 0 create नहीं कर पाएंगे उस पॉइंट पे जो भी highest order का मैट्रिक्स होगा जिसकी value non-zero होगी means वो मैट्रिक्स की value वो highest order in matrix की value 0 नहीं होनी चाहिए वो आपका क्या हो जाएगा rank of matrix जिस भी order का मैट्रिक्स होगा वो हो जाएगा rank of matrix और याद रखें फ्रेंट्स यह जो matrix होगा यह square matrix होगा अपन एक example के help से समझने कोशिश करते हैं अब हम इसमें कोशिश करेंगे कि अपन जितने maximum से maximum 0 create कर सकते हैं ओके friends, with the help of elementary transformations only तो let friends, यह क्या होता है? rows and what is this? this is column this is row 1, this is row 2 and this is row 3 this is column 1, column 2 and column 3 तो friends, आपन जीरो बनने की कोशिश करते हैं पहले से तो first step मैं consider करता हूँ, row 2 को मैं consider करता हूँ row 2 को change करता हूँ, row 2 minus row 1 तो friends, जिस row को आपन change कर रहे हैं, सिर्फ उसी को change करेंगे जिस सिर्फ उसी को आप नहीं लिखेंगे, बाकी सारा आप as it is उतार सकते हैं 1, 1, 2 and 0, minus 1, minus 1 अब row 2 को मैं क्या कर रहा हूँ? row 2 के elements को row 2 minus row 1 कर रहा हूँ तो 1 minus 1 क्या आजाएगा? 0 2 minus 1 क्या आजाएगा? 1 3 minus 2 क्या आएगा? 1 ओके friends, अब अगला transformation, elementary transformation दवाते हैं R3 को change करते हैं, R3 plus R2 से इसको इससे plus करूँगा तो 0 आजाएगा इसको इससे plus करेंगे, तो भी 0 आजाएगा तो A क्या हो जाएगा आप? रो 3 को change कर रहे हैं, तो बाकी अपन ऐसी उतार देंगे 1, 1, 2, 0, 1, 1 रो 3 क्या हो जाएगा? 0, 0, 0 हो जाएगा ओके friends, अब हम कॉलम को कोशिश करते हैं, change करने का ओके? सो कॉलम 3 को transform करते हैं, कॉलम 3 minus कॉलम 2, ओके? कॉलम 3 minus कॉलम 2 अब यह क्या हो जाएगा? A equal to, बाकी कॉलम को अपन हो ऐसी उतार देते हैं, 1, 0, 0 1, 1, 0, now this minus this, 2 minus 1 is 1 1 minus 1 is 0 and this is also 0 ओके friends, और यहां पर 0 बन सकते हैं क्या? हाँ, यहां पर और 0 बन सकते हैं, अब अब अपन 2 elementary transformation लगाते हैं C2, कॉलम 2 को change करते हैं कॉलम 2 minus कॉलम 1 and कॉलम 3 को change करते हैं कॉलम 3 minus कॉलम 1 ओके? तो A क्या हो जाएगा हमारा? A will be 1 1, 1, 0, 0 now कॉलम 2 is कॉलम 2 minus कॉलम 1 this minus this, 1 minus 1 is 0, 1 minus 0 is 1, 0 minus 0 is 0 and कॉलम 3 is कॉलम 3 minus कॉलम 1 1 minus 1 is 0 0 minus 0, 0, again 0 minus 0 जीरो अब और further zero create यहाँ पर नहीं किये जा सकते हैं ओके फ्रेंट्स अब मैंने कहा था जब हम further zero create नहीं कर पाएंगे उस time पर highest order का non zero square matrix तो यहाँ पर यह क्या है एक non zero square matrix है इसकी value zero नहीं होगी तो यह किसी भी other matrix की कोई भी minor ले लीजिए आप minor of matrix से उसकी value zero हो जाएगी ओके फ्रेंट्स अब यह क्या है एक second order का identity matrix है i2 0 0 0 इसको ऐसे लिख सकते हैं ओके यह i2 क्या है second order का एक identity matrix है फ्रेंट्स इसे कहते है normal form of matrix A किसी भी matrix का normal form इस तरीके से लिखाते हैं और क्यूंकि अब further zero create नहीं किये जा सकते और highest order का non zero matrix क्या है second order का है इसे लिए rank of A matrix क्या हो जाएगा 2 तो friends इसकी definition justify हो चुकिए it is denoted by this so row is 2 इसकी definition justify हो चुकिए कि पहले अपन क्या करते हैं आप इस सीज को steps को ध्यान दीजिए कि सबसे पहले क्या करना है कि जितने elements को आप zero बना सकते हैं elements को zero बनाई है with the help of elementary transformation उसके बाद क्या करना है कि जो highest order का non zero matrix आपके पास बचेगा make sure that should be square matrix square matrix जो square matrix बनेगा वो order क्या हो जाएगा given matrix का rank हो जाएगा तो friends I hope यह basic definition आपको clear होगी और next videos में मैं all difficult questions लेके आँँगा जिसमें आपको और जादा further clear होगा और कुछ basic tricks भी बताऊंगो जिससे आप question को देखते ही समझ जाएगे कि एक idea लगा लेंगे कि step का rank हो सकता है क्या rank हो सकता है एक range पता कर लेंगे आप okay friends वीडियो पसंद आई होगी तो प्रीज लाइक कीजिए और अपके friends के साथ share कीजिए मिलते हैं next वीडियो में till then bye bye